दोस्तों, एनआरसी से आए दिन अच्छे और बुरे खबर सामने आती रहती है। एडिशनल ड्राफ्ट लिस्ट के दिन में भी एक ऐसी खबर बाहर आई है जो कि बहुत ही दुखद है। दोस्तों, 26 जून को एनआरसी का एडिशनल लिस्ट पब्लिश हुआ था, जिसमें 1,02,462 लोगों का नाम रिमूव कर दिया गया एनआरसी से। और इसी related North East Now paper में 26 जून को एक न्यूज़ पब्लिश हुई जो कि इस प्रकार है। Assam girl confuses additional draft exclusion list as final NRC hangs self. जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना है आप लोगों ने। एनआरसी लिस्ट की कंफ्यूजन की वजह से एक 13 साल की Darrang डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम में रहने वाली लड़की ने सुसाइड कर लिया। सोर्सेस के अनुसार लड़की पूरी तरह से श्योर थी कि उसका नाम इस लिस्ट में आएगा, बट सुबह जब एनएसके से उसके पापा ने फ़ोन पर बताया कि उसका नाम नहीं आया, तब उसने अपने दुपट्टे से खुद को फांसी लगा लिया। फैमिली मेंबर्स के मुताबिक उन्हें ये नहीं पता था कि ये लिस्ट पहले वाले लिस्ट से अलग है और अभी फाइनल लिस्ट आना बाकी है। All Assam minority students union AAMSU के लोकल सेक्रेटरी ने गवर्नमेंट को रिस्पॉन्सिबल ठहराया इस घटना के पीछे। उनके मुताबिक गवर्नमेंट ने एक्सक्लूजन लिस्ट को सही तरह से पब्लिसिटी या लोगों को अवेयर नहीं कराया, जिसके चलते लड़की को लगा उसका नाम नहीं आएगा अब, और वो गलत कदम उठाने में मजबूर हो गई। Darrang डिस्ट्रिक्ट के एसपी श्री अमृत भुइया ने कहा कि सुसाइड का एनआरसी से कोई लेना देना नहीं है, कुछ और ही रीज़न है इसके पीछे और पुलिस डिपार्टमेंट उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। गौर करने वाली बात यह है कि फैमिली मेम्बर्स और लोकेलिटी वालों ने एनआरसी को ही रीज़न बताया सुसाइड के पीछे। दोस्तों, एक बार के लिए तो मैं भी ये मान लूँगा कि इस एक्सक्लूजन लिस्ट से लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गए हैं और उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा। गवर्नमेंट से शायद अवेयरनेस लाने में थोड़ी सी चूक हो गई इस बार। खैर, सुसाइड की वजह तो पुलिस ढूंढ ही लेगी, बट हम उम्मीद करते हैं कि ऐसी घटना फिर से ना हो। दोस्तों, आप लोग मेरे चैनल में एनआरसी एक्सक्लूजन लिस्ट को लेकर वीडियोस देख सकते हैं। मैं वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा और एंड स्क्रीन में भी। प्लीज़ ऐसे इन्फॉर्मेशनल वीडियो शेयर करें ताकि लोग अवेयर हो और ऐसी घटनाएं ना हो दोबारा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे और चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे।